Good morning dear students, I am Mandeep, your Pol.Sci teacher from Shri Guru Tegh Bahadur Senior Secondary School. Dear student, today we are going to start our next chapter. आपका है राइट्स, अधिकार, जिसको हिंदी में बोलते हैं अधिकार। तो अधिकार क्या है बेटे? मूल रूप से हकदारी अथवा ऐसा दावा है जिसका औचित्य सिद्ध हो। यह बताता है कि नागरिक व्यक्ति और मनुष्य होने के नाते हम किसके हकदार हैं। अब बेटे देखो अधिकार, अधिकार का क्या अर्थ होता है कि अधिकार क्या है, सामाजिक जीवन की वह क्या हमारी अनिवार्य परिस्थितियां हैं जो व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास के लिए क्या आवश्यक होती है। जो बेटे अधिकार है, अब देखो अधिकार क्या होता है कि इसमें क्या व्यक्ति अपने व्यक्तित्व का अच्छे से विकास कर सकता है। समाज में रहते हुए मनुष्य को अपना विकास करने के लिए कुछ सुविधाओं की आवश्यकता होती है। मनुष्य को जो सुविधाएं क्या समाज से मिलती हैं उन्हीं सुविधाओं को क्या कहते हैं हम, अधिकार कहते हैं। अब साधारण शब्दों में आप ये बात बोल सकते हो कि अधिकार से अभिप्राय उन सुविधाओं और अवसरों से होता है जो मनुष्य के व्यक्तित्व के लिए आवश्यक होते हैं, उन्हें समाज से मान्यता प्राप्त होती है। तो अब इसमें बेटे हमें ये पता लगा कि हम जो अधिकार है वो हमारे लिए क्या बहुत ही जरूरी होते हैं। अब अधिकार कहते हैं कि अधिकार क्या है, अब उसमें हमारे व्यक्ति के लिए क्यों आवश्यक होते हैं, जो अधिकार होते हैं व्यक्ति के लिए क्यों आवश्यक है। तो इसमें क्या होता है कि लोस्की ने ये कहा था कि अधिकार है सामाजिक जीवन की वह दिशाएं होती हैं कि जिसके बिना कोई व्यक्ति अपने जीवन का पूर्ण विकास नहीं कर सकता है। तो जो व्यक्ति के जो अधिकार होते हैं व्यक्ति के जीवन के विकास के लिए आवश्यक होते हैं, इन्हें क्या समाज मान्यता देता है और राज्य क्या लागू करता है। यदि अधिकार न हो तो समाज में क्या जंगल जैसा वातावरण पैदा हो जाएगा और केवल ताकतवर व्यक्ति ही क्या जीवित रह सकेंगे। हर व्यक्ति क्या स्वच्छंदता पूर्वक अपनी इच्छा अनुसार आचरण नहीं कर सकेगा और उनका जीवन क्या वह संपत्ति भी सुरक्षित नहीं रह पाएंगे। तो अधिकारों के वातावरण में क्या व्यक्ति अपनी स्वतंत्रता का प्रयोग और अपने जीवन का विकास क्या कर सकता है। तो इसलिए बेटे जो अधिकार है वो व्यक्ति के लिए क्या बहुत ही आवश्यक होती हैं। अब इसमें बेटे नेक्स्ट है अधिकार जो हमारे है वो कहाँ से आते हैं। अभी इसमें है अधिकार कहाँ से आते हैं। सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में राजनीतिक सिद्धांतकार तर्क देते थे कि हमारे लिए अधिकार प्रकृति या ईश्वर प्रदत्त है, हमें जन्म से वह अधिकार प्राप्त है, परिणामतः कोई व्यक्ति या शासक उनसे उन्हें क्या हमसे छीन नहीं कर सकता। उन्होंने मनुष्य के तीन प्राकृतिक अधिकार चिन्हित किए थे, जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और संपत्ति का अधिकार।
अब जो बेटे जो आपका है जीवन का अधिकार, अब इसमें जीवन के अधिकार में क्या होता है कि प्रत्येक व्यक्ति को जीवन का अधिकार क्या व्यक्ति के लिए सबसे महत्वपूर्ण अधिकार है। इसके बिना क्या होता है, अन्य अधिकार हमारे व्यर्थ है। जिस मनुष्य का जीवन मान लो सुरक्षित नहीं है, वह क्या है, व्यक्ति कभी भी जीवन में अपने उन्नति नहीं कर सकता है। तो इसलिए जो है ये अधिकार हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट बेटे इसमें है स्वतंत्रता का अधिकार। अब स्वतंत्रता का अधिकार में है कि जो व्यक्ति मतलब हमें क्या है, प्रत्येक व्यक्ति को क्या स्वतंत्रता का अधिकार मिला हुआ है। इस अधिकार का प्रयोग क्या सभी व्यक्ति कर सकते हैं। वो स्वतंत्रता पूर्वक क्या है, देश में कहीं भी क्या घूमने फिरने जा सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग कोई भी धर्म को अपना सकते हैं, उनके ऊपर किसी भी प्रकार की क्या बाउंडेशंस नहीं रहेगी। तो इस अधिकार का प्रयोग क्या है, प्रत्येक व्यक्ति कर सकता है। अब इसमें नेक्स्ट है बेटे आपका संपत्ति का अधिकार। अब जो संपत्ति का अधिकार क्या होता है कि जो संपत्ति का अधिकार क्या है, मनुष्य के विकास के लिए ये भी क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। इस अधिकार से क्या अभिप्राय है कि मनुष्य क्या संपत्ति खरीद सकता है, उसे बेच भी सकता है और संपत्ति जिसे चाहे दे सकता है। मान लो उसकी जो पैतृक संपत्ति उसको रखने का पूरा अधिकार है कि जो उसके पैतृक संपत्ति होती है, जो उसके मतलब पेरेंट्स से मिली होती है प्रॉपर्टी क्या उसको रखने का क्या है, वो उसका हकदार है। तो ये अधिकार है जो हमारे प्राकृतिक अधिकारों में आते हैं। तो व्यक्ति के लिए क्या है, इन अधिकारों का बहुत ही महत्व है। तो अब इसमें देखो, अन्य तमाम अधिकार इन बुनियादी अधिकारों से निकले हैं। इन अधिकारों का दावा करे या न करे, व्यक्ति होने के नाते हमें ये प्राप्त है। कहते हैं कि जो बाकी के अधिकार हैं वो क्या है, इन अधिकारों से निकले हुए हैं। ये अधिकार हमें प्राकृतिक अधिकार है जो हमें मिले हुए हैं। तो इस प्रकार अपने अधिकारों का प्रयोग करके ही हम क्या कर सकते हैं, अपने व्यक्ति को का अच्छे तरह से विकास कर सकते हैं। नेक्स्ट है वैसे इसमें आपका दे रखा है कि हाल के वर्षों में प्राकृतिक अधिकार शब्द से ज़्यादा मानवाधिकार शब्द का प्रयोग होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि उनके, उन्हें, उनके प्राकृतिक होने का विचार आज अस्वीकार्य लगता है। ऐसा मानना कि मुश्किल होता जा रहा है कि कुछ नियम आदर्श ऐसे हैं जिन्हें प्रकृति या ईश्वर ने रचा है। अधिकारों को ऐसी गारंटियों के रूप में देखने की प्रवृत्ति बढ़ी है जिन्हें मनुष्य ने एक अच्छा जीवन जीने के लिए समय ही खोज जाया पाया है। कि जो हमें संविधान में ये अधिकार मिले हुए हैं, कहते हैं कि ये हमें क्या है, अपने जीवन को विकास करने के लिए मिले हैं, तो हमें इन अधिकारों का प्रयोग क्या है अच्छे तरीके से करना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि इन अधिकारों का प्रयोग हम गलत तरीकों में करें। तो ये बेटे आपका अधिकारों से रिलेटेड जो मैंने आपको इंट्रो बताई है। Thanks बेटे, have a nice day.